मलपल नियूस को सस्क्राइब नहीं किया है तो अभी सस्क्राइब करें और नए वीडियो अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएं अकलियत दुनिया में हर जगा पर अक्सरियती फिर्के और हुकूमत के निशाने पर है खासकर उन मुलकों में जहां की हुकूमतें वोट के दरीया आती है 1994 का वाक्या अभी हमारे जहनों में ताजा है जब वहां पर भूतु अक्सरियती फिर्के ने वहां के तुटसी अकलियती फिर्के की नसल कुशी की तकरीबन दस लाख लोग मारे गए इसी तरह से बोस्निया में 1992 से 1995 के बीच बाजापता नसल कुशी के वाक्याद हुए और तकरीबन एक लाख बोस्नियन मुसल्मान मारे गए ये दाग दाग उजाला ये शब गजीदा सहर वो इनतजार था जिसका ये वो सहर तो नहीं ये वो सहर तो नहीं जिसकी आर्जु लेकर चले थे यार के मिल जाएगी कहीं लेको पिछले दिनों हर्याना से एक खबर आई वहां गुरू गुराम के गाउं में एक मुसलिम खांदान पर हमला हुआ हमलावरों ने लाठी डंडों से घर के लोगों को पीटा और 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 बच्चों को भी नहीं छोड़ा इस वीडियो का वाइरल अगर आप देखिए तो दिल दहला देने वाला है और एक मिनिट के लिए अपने आपको उसकी जगह पर रखके सोचिए जिन दियों ये खबर आई ये वीडियो वाइरल हुआ तक्रीबन उसकी आसपास ऐसी एक खबर पाकिस्तान के सिंद प्रॉविंस से आई वहाँ पर दो हिंदू बच्चीयों को जो के अभी नाबालिग हैं उनको एगवा कर लिया गया और फिर उनको मुसल्मान बनाकर उनका निकाह पढ़वाया गया दोनों ही जगे खबर इस लिहाँ से सिमिलर है कि मधभी अकलियतों के खिलाफ कारवाई हो रही है जिस पर हुकूमत सही तोर पर कोई कारवाई नहीं कर पा रही है जो दूसरा वाकिया सिंद का था उस पर हमारी फॉरण मिनिस्टर सुश्मा सुराज ने एक ट्वीट जारी करके इस पर अपनी तश्वीश का इधार किया इसके जवाब में फॉरण ही पाकिस्तान के एक वजीर ने ये बैं दिया कि ये पाकिस्तान का दाखली मामला है और हंदुस्तान पहले अपने हाँ गुजरात और जम्मू और कश्मीर की फिकर करे गोर कीजे तो अकलियतों का जब मामला आता है तो दोनों तरफ की जो पार् हुमते हैं ये दोनों मुखलिस नजर नहीं आती इनकी सिंसेरिटी कहीं भी नहीं दिखती है सिर्फ बयानबाजी होती है हकीकत में क्या सिच्वेशन है किस वज़े से हुआ ये इस बारे में बात सुष्मा सुराज ने जब छेडी थी तो इस पर बात होनी चाहिए थी लेकिन वो खामोश रही है हकीकत ये है कि दोनों मुलक हिंदुस्तान और पाकिस्तान को एक दूसरे की माइनॉरिटी के बारे में पूछने का हक हासिल है और ये हक उन्हें नहरू लियाकत पैक्ट के तहत हासिल है जो 1950 में यानि के आजादी के सिर्फ तीन साल बाद जवाहलाल नह दूसरे को ये हक दिया था एक मौाहिदे के तहत इसमें दोनों मुलक के वजीर आजम ने एक दूसरे को अपने हां की अकलियत को तहफूस फराहम करने की जमानत दी थी कुछ ऐसी ही जमानत 1973 में इंद्रा गांदी और जुल्फकार अली भुटो ने शिमला मौहिदे के दौ है वहां हिंद्वों की आबादी पाकिस्तान की कुल आबादी के मकाबले में बहुत थोड़ी है दोहजार सतरह के सिंसर्स के मताबिक पाकिस्तान की कुल आबादी बीस करोड के करीब थी उसमें हिंद्वों की आबादी सिर्फ 36 लाक यानि के कुल आबादी का 1.6 परसेंट आजादी के वक्त पाकिस्तान में हिंदूओं की आबादी काफी ज्यादा थी लेकिन वक्त के साथ ये आबादी घर्टी गई इसकी दो बड़ी वज़ा है एक वज़ा तो ये के ज्यादा तर आबादी वेस्ट पंजाब में हुआ करती थी वेस्-पाकिस्तान में पंजाब के अलाओओ, वहां के लोग ज़शाथे तर माاء़्रेट करके और अबादी कम हुई. दूसरी बड़ी वज़ा पाकिस्तान में हिंदुओं के अबादी कम होने की बनी बंगला देश का ग्याम. 1971 में जब बंगला देश बना तो वो पाकिस्तानी हिंदू जो पाकिस्तानी कहलाते थे वो बंगला देशी कहलाने लगे बंगला देशी शेहरी हो गए और पाकिस्तान में जो हिंदू के असल आबादी थी वो इस पाकिस्तान में ही थी तो अब जो पाकिस्तान में हिंदु रह गए हैं उनकी आबादी सिंध तक सिमट कर रह गए सिंध के एक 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 आलाके में तो वहाँ उनका लेकिन इसके बावजूद वो अकलियत में हैं और उनके साथ जात्या होती रहती रहती है दुनिया में हर जगा पर इसका हक हासिल है कि उनके साथ अगर कोई ज्यादती हो रही है तो उस पर सवाल उठाए हिंदुस्तान के पास भी इसका हक हासिल है सिर्फ जैसा कि मैंने बताया कि नहरू ल्याकत पैक्ट ही नहीं इंटरनेशनल लौ के मताबिक भी हिंदुस्तान को पूरा हक हासिल है कि वहा नहीं छोड़ना चाहिए था। कुछ ऐसा ही हक हिंदुस्तान के हवाले से बाकी दुनिया को भी हासिल है। लेकिन जब जब इंटरनेशनल और्गनाइडेशन की तरफ से कोई बियान आता है किसी तरह की तश्वीश का इधार होता है तो हिंदुस्तान भी वही लाइन लेता ह है जो अभी पाकिस्तान ने लिया कि ये हमारा इंटरनल मामला है लेकिन हकीकत ये है कि ये इंटरनल मामला अब काफी गंभीर होता जा रहा है। हिंदुस्तान में अकलियतों का मसल्मान अकलियतों का मसला है इसको हमें कबोल करना पड़ेगा। पिछले पांच सालों में ख फसादाद तक नहीं रह गया है, फसादाद अर्बन फिनोमेना है, शहरों तक हुआ करता था, अब खतरनाक बात यह है कि यह फसादाद गौँ गौँ तक फैल चुके हैं, और शहर में जो फसादाद होते हैं, वो किसी खास मसले पर फसाद भड़का और फिर थोड़ी दिर के फसाद भाद थम भी जाता है, लेकिन गौँ में जो फसाद फैलता है, उसका असर बहुत दिनों तक बाकी रहता है, तक गौँ की आबादी होती है, फसाद से आगे बात और यह बड़ी है कि अब इसके साथ साथ हेट कराइम और लिंचिंग के वाकिया भी जुड़ गए है पिछले पांच सालों में दो हजार अठारा खास तोर पर लिंचिंग के सबसे ज़्यादा वाकिया हुए है और खुद सुप्रीम कोर्ट ने इसका नोटिस लिया है, हेट कराइम और लिंचिंग के हवाले से जो अफसोसनाक बात है वो यह कि इन वाकियात को हकूमत की प्रिटेक्शन हासिल है उन लोगों को जो इस तरह के वाकियात अंजाम दे रहे हैं और यह बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है कि हमारे जो इन्सिचूशन हैं वो साइड ले रहे हैं उन लोगों का और वो इसलिए ले रहे हैं चुके हमारे ऐसी हुकूमत ऐसी पार्टी की ह बन गई है जो के इसी तरह के वाइलेंस में यकीन रखती है अफसोसनाग बात ये है के हेट क्राइम और लिंचिंग्स के वाकियात की पुष्टपनाही हुकूमत की तरफ से हो रही है जो हमारी जो रूलिंग पार्टी है और जो गवर्मेंट है वो इन वाकियात को पर कोई ए देखा के रूलिंग पार्टी की तरफ से जबके हर्याना में बीजेपी की सरकार है सेंटर में बीजेपी की सरकार है लेकिन उनकी तरफ से ना गवर्मेंट की तरफ से ना पार्टी की तरफ से कोई एस्टेटमेंट आया तो पलीस का रवया भी बहुत ही अफसोसनाग रहता है विक्टिम्स के खिलाफी मुखदमा दर्ज होता है और जो लोग इन वाकियात को अंजाम देते हैं उनके खिलाफ हलकी-फलकी कारवाई करके मामले को रफा-दफा कर दिया जाता है गुरू-गराम में भी कुछ इसी किसम का मामला पेशाया है भी वहां पर मुसलमान दो-चार घरी हैं जहां पर यह वाकिया हुआ है कुछ एक मुसलमान खांदान के बच्चे और कुछ नजवान घर के बाहर क्रिकेट खेल रह都ै हुली की छुटी थी लोग बाहर घर के बाहा क्रिकेट खेल रहे थे, बाइक पर कुछ लोग आये और उन्हों ने उन लोगों को बच्चों को खेलने से रोका और कहा कि क्रिकेट खेलना आये तो पाकिस्तान जा कर खेलो, जब घर का बुजर्ग बाहर आया रहे उसने पूछा कि क्या हो रहा है, तो उन लोगों ने बाइक पर जो साथ वो लोग आये और घर पर हमला कर दिया हमला करते हुए उन लोगों ने जो बात कही वो उससे पता लगता है कि उनकी नियत क्या थी जब वो हमला कर रहे थे वो यह कहते जा रहे थे कि मुल्लो ने यहां पर इमारत खड़ी कर ली है इसका मतलब बहुत साफ है मगर पुली पुलीस इस वाके को नजर अंदाज करती रही शुरू में और यह कहकर नजर अंदार करती रही कि यह दो गुटों का मामला है और एक आमसा वाक्या है कोई ऐसी चीज़ नहीं है लेकिन जब इसका वीडियो वाइरल हुआ तो पुलीस दबाव में आ गई और इसे एक्शन लेना पड़ा और कुछ गिरफतारियां हुई कुछ लोगों के खलाफ मकदमा कायम किया गया अब ताजा खबर यह है कि पुलीस ने जिस खानदान पर हमला हुआ है उस खानदान के दो नوجवानों के खलाफ मकदमा दर्च कर लिया है यह एक पैटर्न है जो पुलीस इस पर चल रही है कुछ ऐसा ही कुछ हम लोगों ने अभी बुलंद शहर में देखा था दिसंबर में वहां भी एक संग परिवार के लोगों ने पूरा एक मॉब चुमा कर लिया गाय के कुछ बाकियात मिले थे और पुलीस इस्टेशन पर हमला कर दिया पुलीस इस्टेशन को जो कारवाई की हमला करने वालों के खिलाफ उसके साथ साथ वहां पर मुसल्मानों को भी जोड लिया उसमें जबके मुसल्मानों का इस से कुछ लेना देना नहीं था दूर दूर तक कहीं पर नहीं थे वो लेकिन मुसल्मानों के खिलाफ भी मुख़मा दर्च किया गया औ उन में बच्चे साथ साल और आठ साल के बच्चे भी शामिल हैं और वो लोग भी शामिल हैं जो ना उस वक्त मौझूद थे बलके कुछ ऐसे लोग भी हैं जो वहां रह नहीं रहे थे काफी दिनों से. इस तरह के जब वाकियात पेश आते हैं तो हिंदी प्रेस का रवया हमारे हाँ बड़ा आजीव होता है। गुरुगराम के मामले में भी हिंदी प्रेस बराबर ये कहता रहा कि ये दो गुटो का मामला है और जो लोग इसको कॉमुनल कलर दे रहे हैं लोग कुछ लोग इसको फिर ये खबर आई कि वो खांदान अब वहां पर उस जगह पर नहीं रहना चाहता है और अब वो घर बेच कर जाने वाला वहां से कहीं और कुछ करने वाला है वो खांदान। हिंदी प्रेस ने फौरण ये खबर चापी एक इंटर्व्यू चापा एक उस घर के एक फर्द का के जिस के हम लोग कहीं नहीं जा रहे हैं हम लोग यहीं रहेंगे हम तो बहुत हिंदो मुस्लिम एक्ता की बात उसमें की गई जिस वगत ये खबर चापी एक बऊदए अखबार नहीं खबर चापी उसी वक्ट उसी खानदान का एक आदमी के कन्सीचीशन कलब बेप्रेस वालों के ये बता रहा था कि वो लोग घर छोड़ कर जा रहे हैं और घर का जो उन्होंना भी कुछ साल पहले ही बनाया है उसका खरीदा ढूंड रहे हैं पाकिस्तान का अर्दू प्रेस भी कुछ इसी अंदाज में काम करता है सिंध का जो वाकिया भी हुआ तो वहां का प्रेस भी लिपापोती में लग गया और बजाए ये के जो विक्टिम्स हैं उनके हक की बात करें वहां जो रिपोर्टिंग हो रही है उसमें पूरे तरह से इस मामले को रफा दफा करने की बात की जा रही है अकलियत दुनिया में हर जगह पर अक्सरियती फिरके और हुकूमत के निशाने पर है खासकर उन मुलकों में जहां की हुकूमते वोट के जरीया आती है 1994 का वाक्या अभी हमारे जहनों में ताजा है जब वहां पर हुटू अक्सरियती फिरके ने वहां के तुटसी अकलियती फिरके की नसल कुशी की तकरीबन दस लाख लोग मारे गए इसी तरह से बोस्निया में 1992 से 1995 के बीच बाजाबता नसल कुशी के वाकियात हुए और तक्रीबन एक लाख बोस्नियन मुसल्मान मारे गए हिंदुस्तान के हालाद भी रोज बरोज तश्वीशनाक होते जा रहे हैं तश्वीशनाक इसलिए के हमारी हुकूमत इस पर बात नहीं कर रही है और हमारी सियसी पार्टियां नसिस रूलिंग पार्टी बलके उपोजिशन पार्टियां भी इस मसले को नहीं उठा रही हैं वोट की सियस्ट का शिकार होकर वो हक बात कहने से गुरेज कर रही है क्या अब वक्त नहीं आ गया है कि दुनिया हिंदुस्तान में मुसल्मानों के साथ दलीतों के साथ और दीगर अकलियतों के साथ जो जल्म और ज्यात्ती हो रही है उस पर संजीद्गी से गौर करें और ऐसे उपाए करें कि हिंदुस्तान की हिंदुस्तानी हुकुमत की जिम्मेदारी तै की जा सके